आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। आज हम इस वीडियो में Bihar D.EL.Ed 2nd YEAR session 22 से 24 के बच्चों के लिए पेपर आपके S-7, जिसमें आप सभी लोगों को गणित के शिक्षण शास्त्र के बारे में जानना है, पढ़ना है। ऑलरेडी हमने जो है आपके पेपर S-6 के गेसिंग प्रश्न करा दिया है, उसके आंसर टाइपिंग हो रहे हैं, कुछ समय में आपको ग्रुप में मिल जाएंगे, रात भर पढ़ लीजिएगा, सुबह एग्जाम दे दीजिएगा। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, कल के एग्जाम के लिए जो गेसिंग करवाया गया था वह सारे प्रश्न आपके आज एग्जाम में लड़े हैं। साथ ही साथ पेपर आपका S1 और S2 के भी एग्जाम में प्रश्न आपके लड़े थे। आज भी जो क्वेश्चन बताया जा रहा है वो कल के एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा और सारे प्रश्नों को हम जो है बेहतर तरीके से आपको समझाएंगे ताकि आपको किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं हो। तो आप सभी लोगों से निवेदन है, अगर चैनल पर नए होंगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं D.EL.Ed 2nd YEAR session 22 से 24 गेसिंग प्रश्न की बात कर रहे हैं और पेपर यहाँ पर आपका S-7 है, जिसमें गणित का शिक्षण शास्त्र प्राथमिक स्तर की बात करना है द्वितीय लेवल पर। और यहाँ पर हम यूनिट 1 की बात करेंगे। अगर हम इस पेपर की बात कर ले तो इस पेपर में आपको टोटल जो है 4 यूनिट पढ़ने हैं। कितने यूनिट पढ़ने हैं आपको? जो है 4 यूनिट पढ़ने हैं। टोटल से आपके जो है 16 से 18 महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपको समझाने वाला हूं, जो कि आपके एग्जाम के लिए कल के लिए काफी महत्वपूर्ण है। समझ गए? तो चलते हैं प्रश्नों के ऊपर और हम यहाँ जो है समझते हैं। मैं आपको बता दूं, गर्मी बहुत ज्यादा है और आप सभी लोगों के लिए ज्यादा मेहनत किया जा रहा है, तो आपका भी दायित्व बनता है सपोर्ट करें। ओके जी हाँ, यहाँ पर पहला प्रश्न देख सकते हैं, दैनिक जीवन में गणित का क्या महत्व है स्पष्ट करें। और ये मैंने आपको पढ़ाया है बाबू कि हम सभी लोग जानते हैं कि दैनिक जीवन में गणित का महत्व जो है वह काफी ज्यादा है, क्योंकि प्रत्येक क्षेत्र में जो है गणित का प्रयोग होता है। अगर हम बात कर ले अपने दैनिक जीवन के, कोई ऐसा काम नहीं होगा जहां पर गणित का प्रयोग जो है आपको देखने को नहीं मिले। यानी कहने का मतलब है सुबह उठने से लेकर रात के सोने से पहले तक हम जो है प्रत्येक कार्यों में, प्रत्येक क्षेत्रों में, अपने दैनिक जीवन के एक्टिविटी में, चाहे वो हमें खाना बनाना हो, स्कूल जाना हो, कितना पढ़ाना है, कैसे कपड़े धोने हैं, कितना सर्फ डालना है, कोई भी चीजें हो, वो सारी चीजों में जो है गणित का प्रयोग होता है। बाजार जाना है, सब्जी लाना है, वहां भी गणित का प्रयोग है। तो आप सारी चीजों को पॉइंट वाइज लिख दीजिएगा, आपका यह आंसर जो है तैयार हो जाएगा। यानी कह सकते हैं कि गणित जो है हमारे दैनिक जीवन में पूरी तरीके से विद्यमान है, यानी कि प्रत्येक क्षेत्र में, प्रत्येक कार्यों में, सुबह उठने से लेकर रात के सोने से पहले तक हम जो भी एक्टिविटी करते हैं वो सभी चीजों में हमारा जो है गणित शामिल है। उसी से रिलेट करके आपको इसका आंसर लिखना है। समझ गए? जी हाँ। अगला प्रश्न है, गणित की प्रकृति का संक्षिप्त वर्णन करें, इसकी समझ का उपयोग कक्षा में हम किस प्रकार कर सकते हैं। तो गणित की प्रकृति क्या होती है? तो गणित का प्रकृति यह है कि बच्चे जो है इसके माध्यम से गणित के समझ का विकास करते हैं, गणितीयकरण सीखते हैं, साथ ही साथ समस्या का समाधान करते हैं, जोड़ घटाव गुना जैसे गणित के संक्रियाओं को समझते हैं, साथ ही साथ जो है बच्चे जो है गणित के जितने भी पहलू हैं वह सारे पहलुओं को जानते हैं, अपने तार्किक सोच का उत्पन्न करते हैं, समस्या समाधान करने हेतु जो है अपने बौद्धिक क्षमता का विकास करते हैं। ये सभी जो है गणित के जो है आपके क्या है लक्ष्य है, यानी कि गणित के आपके प्रकृति है। समझ गए ना? बच्चों में जो है स्पष्टीकरण करने की क्षमता का विकास होता है, बच्चों में समस्या समाधान करने की क्षमता का विकास होता है, बच्चों में तार्किक सोच और बौद्धिक क्षमता का विकास होता है। किसके माध्यम से होता है? तो सब गणित के माध्यम से होता है। जब बच्चे गणित को सीखेंगे, हल करेंगे प्रश्नों को, तो उनसे क्या होगा, उनके सामने जो है कठिनाई आएगी, परेशानी आएगी। उन परेशानियों को सॉल्व करने के लिए वो अपने बौद्धिक और मानसिक क्षमता का विकास करेंगे, प्रयोग करेंगे, जिसके माध्यम से वो अपना तीव्र गति से विकास कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर बोला गया है कि इसकी समझ का उपयोग कक्षा के कक्षा में हम किस प्रकार से कर सकते हैं, तो इसकी समझ का प्रयोग जो है हम कक्षा में तरह तरह के एक्टिविटी दैनिक जीवन से जोड़कर क्वेश्चन देंगे। साथ ही साथ जो है इबारती प्रश्न आपके जो है बंद आकृति, खुली आकृति, पहेली, खेल विधि के माध्यम से पढ़ाएँगे तो बच्चे जो है गणित के प्रकृति को समझ सकेंगे। ये सारी बातें आपको यहाँ पर लिखना है। अगला यहाँ पर आपका प्रश्न है, गणित सीखने के एक जो है संभावित अभाची क्रम को स्पष्ट करें। मैंने आपको बउआ बताया है कि ये जो आपका गणित सीखने का जो क्रम है ये क्या है, अ भा ची प्र। अ का मतलब आपका अनुभव, हम जो है अनुभव के माध्यम से गणित सीखते हैं, भाषा के माध्यम से, फिर हम जो है चित्र के माध्यम से, और फिर हम जो है यहाँ पर प्रतीक के माध्यम से। ये जो है आपका गणित सीखने का क्रम है, जो मैंने आप सभी लोगों को पढ़ाया है कि गणित सीखने का एक स्वाभाविक क्रम है, अनुभव, भाषा, चित्र और आपके प्रतीक। इसके माध्यम से हम बच्चों को गणित सिखाते हैं। सबसे पहले हम अनुभव करते हैं, फिर भाषा को जानते हैं, फिर हम जो है चित्र को देखते हैं, फिर हम जाकर जो है क्या करते हैं, प्रतीक को समझते हैं, उसको स्पष्ट करना है। समझ गए ना? अनुभव से, भाषा से, चित्र से, प्रतीक से हम लोग जो है गणित को सीखते हैं। ये मैंने काफी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको देख लीजिएगा, समझ गए ना। अगला प्रश्न है, बच्चों को कैसे खेल खेल में गणित सिखा सकते हैं, उदाहरण देकर बताइए। अब ये बताइए कि बच्चों को हम खेल खेल के माध्यम से क्या गणित सिखा सकते हैं? जी हाँ, बच्चों को हम जो है खेल के माध्यम से गणित सिखा सकते हैं, क्योंकि खेल एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके माध्यम से बच्चों का शारीरिक और मानसिक विकास जो है तीव्र गति से होता है। और चाहे तो आप किसी भी विषय वस्तु को अगर पढ़ाना चाहते हैं तो आप बच्चों को जो है खेल विधि जो है सर्वोत्तम विधि माना जाता है किसी भी विषय वस्तु को सिखाने के लिए। जब बच्चा खेलेंगे तो हम वहां पर गणितीयकरण का विधियों का प्रयोग करके हम बच्चों के गणित को कंसेप्ट को सिखा सकते हैं। अब जैसे कितने प्लेयर खेल रहे हैं, कौन सा गेम खेल रहे हैं, दस बच्चे इधर दस बच्चे इधर, तो उसके माध्यम से हम जो है गणित के संक्रियाएं, जोड़ घटाव गुना भाग भिन्न इत्यादि चीजों की जो अवधारणा है वो खेल विधि के माध्यम से हम बच्चों को बढ़ा सकते हैं। और इसके जो है एग्जाम्पल देते हुए आपको समझाना है। तो एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि टीम ए में दस, टीम ए में जो है दस प्लेयर, टीम बी में ग्यारह प्लेयर। अब दोनों प्लेयरों को जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, टीम ए में जो है नौ प्लेयर, टीम बी में जो है आठ प्लेयर, टीम एक में कितने ज़्यादा प्लेयर है टीम बी से, तो यहाँ भी गणित घटाव हो जाएगा। टीम बी में दो प्लेयर, टीम ए में जो है चार प्लेयर, चार इधर हो गए, दो इधर हो गए, तो और दो इधर डाल देंगे तो कितने हो जाएँगे। तो इस तरह से प्रश्न आप कर सकते हैं, जिसके माध्यम से बच्चे जो है खेल खेल में गणित को बेहतर तरीके से, आनंद रूपी से और रुचिमय तरीके से सीख सकते हैं। समझ गए? जी हाँ। आगे बढ़ते हैं बाबू, और यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये प्रश्न जो है काफी इंपॉर्टेंट है कि कथन जो है गलत करके सीखना उपयोगी होता है, पर अपनी राय दीजिए। क्या आप सभी लोगों को पता है गलती करके जो बच्चे सीखते हैं क्या वो सही होता है? इसके ऊपर अपना राय प्रकट कीजिए। तो मैं आपको बता दूं बाबू कि गलती करके सीखना ये जो होता है बहुत ही उपयोगी होता है। और गणित की बात कर रहे हैं तो हम सभी लोग जानते हैं कि गलती का मतलब क्या होता है। गणित में जो है गलती का मतलब क्या होता है समझिएगा। हम यहाँ पर गणित की बात कर रहे हैं, हम यहाँ पर जो है गणित की बात कर रहे हैं और इसमें जो है गलती की मतलब होता है सीखना। इसका मतलब क्या होता है? सीखना। अगर आप देख लीजिएगा कोई भी बच्चा जो है गणित में गलती कर रहा है तो समझ लीजिए कि वह बच्चा जो है गणित की अवधारणा को, गणित के संक्रियाएं, जोड़ घटाव, गुना भाग, भिन्न लघुत्तम, लसा मसा, S C F, S C F जो भी होता है ना, वो जो है सीख रहा है। क्योंकि जो गलती है ना वो सीखने का दूसरा पूरक रूप है। अगर बालक गलती कर रहा है तो वो सीख रहा है, क्योंकि बालक जो है गलती करेगा, वो बार बार उस चीजों को दोहराएगा तो वो सीख जाएगा। तो यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन है कि कथन जो है गलती करके सीखना उपयोगी होता है, तो आप लिखिएगा जी हाँ, गलती करके जो सीखना उपयोगी होता है, पर अपनी राय दीजिए। तो हम अपनी राय देंगे कि जब बालक गलती करेगा तो फिर उसको टीचर समझाएँगे, या फिर उसको लगेगा कि हमने गलती कहाँ किया, फिर उसके ऊपर वो सोचेगा, समझेगा, विचार करेगा, विमर्श करेगा, अपने तार्किक सोच का प्रयोग करते हुए फिर उस क्वेश्चन को करेगा, फिर गलती करेगा, फिर सोचेगा, फिर करेगा, फिर उससे वो सीख जाएगा। तो हम कह सकते हैं कि गलती जो है सीखने की प्रक्रिया है गणित के क्षेत्र में। क्लियर है? जी हाँ। अगला है गतिविधियों के द्वारा बच्चे को किस प्रकार जो है गणित सिखा सकते हैं, कुछ उदाहरण दीजिए। तो अब यहाँ पर बताइए कौन कौन से गतिविधि है जिसके माध्यम से बच्चों को गणित सिखा सकते हैं। तो बहुत सारे विधि है, गतिविधि है, खेल विधि के माध्यम से, एक्टिविटी के माध्यम से, रोल प्ले के माध्यम से, कला समेकित शिक्षा के माध्यम से, व्याख्यान विधि के माध्यम से, उदाहरण विधि के माध्यम से, समझ गए ना। ये बहुत सारे ऐसे विधि है जिसके माध्यम से आप बच्चों को जो है गणित सिखा सकते हैं। खेल विधि, कला विधि, एक्टिविटी, रोल प्ले, फिर आपने चार्ट पेपर, चित्र विधि, बहुत सारे विधि है, समझ गए ना। मैं यहाँ पर कुछ नाम लिख देता हूं, याद रखिएगा। यहाँ पर देखिएगा खेल विधि की बात कर ले, खेल विधि की बात कर ले, व्याख्या विधि के माध्यम से, व्याख्या विधि, फिर यहाँ पर जो है आपके कलात्मक विधि यानी कि कला, कला विधि। देखिए कला बोलिए कैसे होगा कला, तो हम क्या करेंगे, कला विधि क्या होता है वो समझ लीजिए। हम जो है बोर्ड पर छह बच्चों को बुला लेंगे, हम बोर्ड पर जो है छह बच्चों को बुला लिए और हमने जो है हाइट के अरेंज जो है उनको खड़ा कर दिया। तो देखा कि हम इस छह पांच बच्चों के माध्यम से बता सकते हैं सबसे बड़ा सबसे छोटा, तो ये असेंडिंग और डिसेंडिंग ऑर्डर बता सकते हैं इसके माध्यम से, ऊपर से नीचे आना, नीचे से ऊपर जाना, बढ़ते क्रम घटते क्रम बता सकते हैं। तो ये हमारा कला है, समझ गए। एक्टिविटी भी हो सकता है यानी गतिविधि भी हो सकता है, गतिविधि ये सभी विधि के माध्यम से हम बच्चों को बता सकते हैं। आगे यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, प्रश्न संख्या सात है, शिक्षण अधिगम सामग्री क्या होता है, गणित में शिक्षण अधिगम सामग्री की क्या महत्व है। तो मैं आपको बता दूं, गणित में शिक्षण अधिगम सामग्री का महत्व जो है काफी ज्यादा है, क्योंकि इसको हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं टीचिंग लर्निंग मटेरियल। यह एक जो है ऐसा संसाधन होता है जो हमारे किसी भी विषय वस्तु को पढ़ाने में मददगार साबित होता है। साथ ही साथ हमारे जो शिक्षण कार्य होते हैं उसको प्रगतिशील और गतिशील प्रदान करता है, क्योंकि इसके माध्यम से हम बच्चों को आसानी पूर्वक इजी तरीके से हम कठिन से कठिन कंसेप्ट को, कठिन से कठिन विषय को या गणित के किसी भी अवधारणा को बच्चों को बता सकते हैं, जिससे क्या होता है बच्चों को भी सीखने में आनंद पूर्वक रुचि में तरीके से सीख सकते हैं। इसमें आपके ऑडियो ऑडियो वीडियो प्लेयर होंगे, ऑडियो मतलब कि बहुत सारे हो जाएंगे। अधिगम शिक्षण अधिगम सामग्री में आपका जो है chart paper, diagram, model, TV, radio, tele, आपके जो है कंप्यूटर या बहुत सारे एक्टिविटी, बहुत सारे वस्तु भी हो जाएंगे, समझ गए ना। इसके माध्यम से बच्चों को सिखा सकते हैं। बहुत गर्मी है बाबू, बहुत गर्मी है। ये प्रश्न क्लियर हो गया। अब हम जो है यूनिट टू की बात करेंगे। अब हम यहाँ पर जो है यूनिट टू की बात करेंगे, उससे पहले मैं थोड़ा सा पानी पी लूं, बहुत ज्यादा गर्मी है, इस गर्मी को हम रोक नहीं सकते। जी हाँ, अब आइए चलिए हम यूनिट टू की बात करते हैं। तो यूनिट टू की बात करेंगे और यहाँ पर पहला ही प्रश्न देखिएगा, आपका पहला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर गणित में सीखने की योजना बनाते समय किन किन बिंदुओं को ध्यान रखना आवश्यक है। अब यहाँ पर बोला गया है कि one to five class, one to five class के जो है आप जब लेसन प्लान को बनाते हैं, जब आप लेसन प्लान को बनाते हैं तो उनसे उस समय जो है किन किन मुद्दों या किन किन बिंदुओं के ऊपर ध्यान रखना बहुत जरूरी है। तो देखिए लेसन प्लान हम सभी लोग जानते हैं, किसी भी विषय वस्तु को पढ़ाने से पहले एक टीचर अपने आप को जो है प्लान कर कर तैयार करता है कि मुझे जो है इस चैप्टर को कैसे पढ़ाना है। तो कहने का मतलब है कि ये जो आप लेसन प्लान बनाइएगा तो उसमें जो है प्राथमिक स्तर पर गणित सिखाने के क्रम में आप किन किन बिंदुओं को उसमें डालिएगा। तो मैं आपको बता दूं उसमें जो है तरह तरह के एक्टिविटी, तरह तरह के जो है आपको बहुत सारे इजी विधियों का प्रयोग करेंगे। साथ ही साथ जो है आपको क्या करना है कि परिवेश और वातावरण से जुड़े हुए एग्जाम्पल लिखना है। जो भी बच्चे मूर्त चीज होते हैं उसका एग्जाम्पल लिखना है ताकि बच्चे जो है सामने उपस्थित चीजों को प्रयोग करके हम गणित सिखा सके। कक्षा कक्ष में उपस्थित होने वाले सारे सामग्रियों को समेत करेंगे ताकि हम जोड़ घटाव गुणा भाग इत्यादि सिखा सके। ये सभी विधि जो है बच्चों को सिखाने के लिए <coughs> बेहतर जो है माना जाता है। तो हम ये सारी चीजों को रखेंगे। सबसे मुख्य बात यह है कि वन टू फाइव के बच्चों के लिए हम उनके मातृभाषा, परिवेश और वातावरण से जुड़े हुए एग्जाम्पल, साथ ही साथ जो उद्देश्य है वो रखेंगे और कक्षा और विद्यालय में जो भी सामग्री है उससे जोड़कर बच्चों को पढ़ाएंगे। समझ गए, ये चीजें होना बहुत जरूरी। जो भी हम विधि का प्रयोग करेंगे वो इजी और आसानी होना चाहिए। खेल विधि, व्याख्यान विधि नहीं होना चाहिए। खेल विधि, कलात्मक विधि का प्रयोग करके हम बेहतर तरीके से बच्चों को पढ़ा सकते हैं। क्लियर है? जी हाँ। अगला प्रश्न है, प्राथमिक स्तर पर गणित के संदर्भ में सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की अवधारणा तथा आवश्यकता अथवा महत्व का वर्णन करें। यह बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब देखिएगा, प्राथमिक स्तर पर जो गणित के संदर्भ में हम बात कर रहे हैं और यहाँ पर आपकी बात हुआ है मूल्यांकन का, देखिएगा, और यहाँ पर सतत और व्यापक मूल्यांकन की बात हुआ है।
थोड़ा सा मैं पानी पी लूं, बहुत गर्मी है बाबू, बहुत गर्मी है, देख रहे हैं पूरा पसीने पसीने हो गए। चलिए मैं थोड़ा पंखा की तरफ से आकर बता दूं आपको। देखिए प्राथमिक स्तर पर गणित के संदर्भ में बात कर रहा है तो सबसे पहले तो यह जानना जरूरी है कि आखिर मूल्यांकन क्या होता है। तो मूल्य प्लस अंकन जो कि साल के अंत में होता है और मूल्यांकन का अंतर्गत होता है जो सभी पक्ष का शामिल होते हैं। बालक का सर्वांगीण विकास का मूल्यांकन से ही पता चलता है, यानी बालक के सभी पक्षों का जो है आकलन करते हैं। दो तरीका होता है, एक होता है आकलन और एक होता है मूल्यांकन। एक आपका होता है आकलन, ये आपका आकलन होता है, और दूसरा आपका होता है मूल्यांकन। मूल्यांकन का मतलब होता है मूल्य प्लस अंकन, आकलन का मतलब होता है पढ़ाने के दौरान हमने पूछ लिया। और यही बात हुआ है यहाँ पर मूल्यांकन में आपका सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की बात किया है। तो सतत कहने का मतलब होता है लगातार, इसका मतलब क्या होता है लगातार होता है, और व्यापक मतलब क्या होता है साल के अंत में, यानी कि एक बार साल के अंत में आप लिखिए, नहीं तो एक बार बोलिए। यानी कि सतत मूल्यांकन कहने का मतलब है कि जैसे मैं आपने पढ़ाया और हमने आपसे पूछ लिया कि बाबू गणितीकरण का मतलब क्या होता है और आपने बता दिया, तो ये आपका सतत मूल्यांकन है। यानी पढ़ाने के दौरान पूछा गया सवाल को हम लोग सतत मूल्यांकन कहते हैं। और साल के अंत में जो आपका फाइनल एग्जाम हो रहा है वो आपका व्यापक मूल्यांकन है, जहां पर आपके सभी पक्षों का विकास देखा जाता है। लेकिन यहाँ पर प्रश्न बोला है कि प्राथमिक स्तर पर गणित के संदर्भ में सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की अवधारणा और आवश्यकता की बात करें तो देखिए इसकी अवधारणा यही है कि हमें यह पता चलता है कि बालक के अंदर विकास हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कितने बालक सीख रहे हैं नहीं सीख रहे हैं। इससे जो है एक शिक्षक और बच्चों के जो है अंतःक्रिया का भी जो है संपर्क होता है, जिससे क्या होता है कि बालक और शिक्षक के बीच जो है अच्छा संबंध बैठ जाता है। टीचर को पता चलता है कि जो हमने पढ़ाया बच्चा कितना सीखा, और एक बच्चों को कमी और जो मजबूत पक्ष है वो भी पता चलता है। टीचर को भी अपनी कमजोरी और मजबूत पक्ष पता चलता है। समझ रहे हैं, ये सारी बातें आप यहाँ पर लिख सकते हैं। बाकी आप आकलन, मूल्यांकन, सतत और व्यापक मूल्यांकन, ये सभी का डिफिनेशन भी लिखिए। समझ गए? मैं थोड़ा फैन चला लूं बाबू, बहुत गर्मी लग रही है। जी हाँ, ये गर्मी जो है ना जान ले लेगी, बहुत ज्यादा है। अभी टेम्परेचर जो है फोर्टी प्लस है। अभी मैं बता दूं टेम्परेचर जो है आपका फोर्टी प्लस है, जो कि बहुत अधिक है, इतना नहीं होना चाहिए। चलिए कुछ राहत मुझे मिलेगी। मैं फैन इसलिए नहीं चलाता ना क्योंकि दिक्कत होती है, आवाज में दिक्कत होगी आपको, बट कोई बात नहीं, थोड़ा सा राहत मुझे मिलेगा। थोड़ा सा मैं पानी पी लूं। चलिए आगे देखते हैं, ये प्रश्न समझ गए। अब हम जो है यहाँ पर तीसरे नंबर प्रश्न की बात करते हैं। तो यहाँ पर तीसरा प्रश्न देखिएगा कि कक्षा कक्ष में प्रयोग में लाए जाने वाली आकलन की प्रमुख विधियों का वर्णन करें। आप जो है कक्षा कक्ष में कौन-कौन से जो है आकलन के प्रविधियों का प्रयोग करके बच्चों का आकलन करेंगे। आकलन करने का मतलब ही होता है बच्चों को जांचना, यानी जो हमने विषय वस्तु को पढ़ाया, जो हमने गणित में कंसेप्ट बच्चों को पढ़ाया, वो बच्चे कितने सीख पाए उसके बारे में हम जांचने का प्रयास करते हैं। तो यही बात बोला गया है कि कक्षा कक्ष में प्रयोग में लाए जाने वाले आकलन के प्रमुख विधियों का प्रयोग कैसे करेंगे। तो हम जो है गतिविधि के माध्यम से आकलन कर सकते हैं, खेल विधि के माध्यम से आकलन कर सकते हैं, या कुछ क्वेश्चन देकर आकलन कर सकते हैं, या मौखिक रूप से आकलन कर सकते हैं, चेक लिस्ट के माध्यम से आकलन कर सकते हैं। समझ गए ना, ये सभी तरीका है जिसके माध्यम से हम बच्चों का आकलन कर सकते हैं। क्लियर है, इसके बारे में आप डिफाइन करके लिख दीजिएगा। अगला है गणित में सीखने के संकेतक से क्या समझते हैं और प्रारंभिक स्तर पर गणित के सीखने के संकेतक का वर्णन करें। देखिएगा गणित में सीखने के संकेतक कहने का मतलब होता है ना, ये सीखने का संकेतक का मतलब होता है कि बच्चे जो है, बच्चे जो हैं वह गणित को सीख चुके हैं चुके हैं और वह अपने दैनिक जीवन के कार्यों में, दैनिक जीवन के कार्यों में उसका उपयोग कर रहे हैं, उसका उपयोग कर रहे हैं। यानी कहने का मतलब है कि जो जब बालक जो है गणित के कंसेप्ट को, गणित के अवधारणाओं को, गणित के प्रकृति, आवश्यकता, उद्देश्य, महत्व को सीख लेते हैं और उसके बाद जो है वह उन चीजों को दैनिक जीवन में प्रयोग करना शुरू कर देते हैं, अपने डेली लाइफ के कार्यों में प्रयोग करना शुरू लगते हैं, करने लगते हैं, तो इसका मतलब होता है कि गणित के सीखने का संकेतक मुझे मिल गया। अब बालक को पता चल गया कि दो और दो चार होता है, तो हम कह सकते हैं कि बालक जो है गणित के कंसेप्ट को सीख लिया है। अगर हम बात कर ले कि बालक को जोड़ घटाव गुना भाग आने लगा, बालक को जो है गिनती या जोड़ घटाव जो भी चीजें है वो आने लगा, उसका प्रयोग वो दैनिक जीवन में करने लगा, सही सही प्रयोग करने लगा, तो ये जो है गणित सीखने के संकेतक है। समझ गए ना, क्लियर है ना? जी हाँ। तो प्राथमिक स्तर पर गणित सीखने के संकेतक क्या है? तो उनको गिनती आ जाना, पहरा याद आना, साथ ही साथ अपने दैनिक जीवन का प्रयोग में, वो दैनिक जीवन के प्रयोग में गणित का प्रयोग करना, ये सभी जो है संकेतक है। क्लियर है ना? जी हाँ। अब हम जो है यूनिट थर्ड की बात करेंगे। आइए, और यहाँ पर हम यूनिट थर्ड की बात करेंगे और यहाँ पर पहला प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा, गणित में खुली और बंद, नियमित और अनियमित जो है आकृतियों की समझ बच्चों में किस प्रकार विकसित करेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले तो जान लीजिएगा कि खुली और बंद आकृति क्या होता है। देखिएगा, खुली की बात किया है, खुली और बंद, ये बंद आकृति की बात किया है। अगर हम यहाँ पर जो है आकृति की बात करेंगे तो खुली हुआ आकृति कहने का मतलब कि ये देखिए, ये क्या है कि यहाँ से स्टार्ट हुआ और यहाँ पर आया, तो ये खुला हुआ आकृति है। यहाँ पर हम बंद आकृति की बात करेंगे तो यहाँ से स्टार्ट हुआ, यहाँ पर गया ये, ये आपका बंद आकृति हो गया। तो इसके बारे में बता दीजिए, जहां पर चारों तरफ से घिरा हुआ है, पूरी तरीके से बंद हो, वो आपका बंद आकृति, जहां से एक, एक बिंदु से दूसरा बिंदु कनेक्ट ना हो, वो आपका खुली आकृति। वहीं पर पूछता है कि खुला प्रश्न क्या होता है। अब देखिएगा, प्रश्न पूछ देगा कि खुला प्रश्न क्या होता है, जिसका जो है उत्तर क्या होता है बहुत ज्यादा हो, जिसका, जिसका जो है आंसर क्या हो कि बहुत आए, जिसका आंसर जो है बहुत है, यानी कि एक से अधिक आंसर आ गया तो समझिए कि वो जो है खुला प्रश्न है। और बंद प्रश्न किसे बोलते हैं ये भी समझिएगा। ये दो तरह का यहाँ पर प्रश्न पूछा जाता है। बंद प्रश्न जो होता है जिसका एक ही आंसर है, एक ही क्या हो उत्तर जो है आए। जैसे कि मैं यहाँ पर एग्जांपल दे दूं, अगर हम यहाँ पर लिख दे कि दो प्लस दो कितना होता है तो यहाँ पर चार हो जाएगा, तो इसका क्या होगा, एक ही आंसर आया, ये आपका बंद क्या हुआ प्रश्न हुआ, समझ गए ना। वहीं पर है नियमित और अनियमित। नियमित कहने का मतलब लगातार, अनियमित यानी कि अलग अलग, वही होता है, वही आपका जो आकृति होता है। नियमित आकृति कहने का मतलब है यहाँ पर हमने जो है एक आम बनाया, फिर हमने यहाँ पर एक आम बनाया और फिर हमने यहाँ पर आम बनाया, तो ये नियमित है, एक तरह से लय है। वहीं पर अनियमित की बात कर ले तो अनियमित में मान लीजिए कि यहाँ पर हमने एक आम बनाया और यहाँ पर जो है हमने एक आइसक्रीम बना दिया, फिर हमने जो यहाँ पर एक घर बना दिया, हमने जो है यहाँ पर एक घर बना, ये क्या हो गया, अनियमित आकृति हो गया। क्लियर है ना? जी हाँ, जो पूर्ण नहीं है। आगे देखिएगा, अगला प्रश्न यहाँ पर दूसरा नंबर है, जो ये प्रश्न और इंपॉर्टेंट है।
कि आपका परिमेय और क्षेत्रफल से आप क्या समझते हैं, बच्चों में जो है इसकी समझ विकसित करें। अब बताइएगा, पर सॉरी परिमाप है, परिमाप की बात करें और क्षेत्रफल की बात किया है, यानी एरिया और पेरीमीटर से आप कैसे समझते हैं, तो इसके बारे में आप बच्चों में कैसे समझ विकसित कर सकते हैं। तो परिमाप और एरिया का जो समझ है ना, बच्चों को आप कक्षा कक्ष के दीवारों से उनके बेंच, चेयर, डेस्क, कुर्सी, टेबल, बुक, साथ ही साथ घर में प्रेजेंट दरवाजा, खिड़की इत्यादि चीजों के बारे में बताकर उसके क्षेत्रफल और उसके जो है परिमाप निकालने के लिए आप बता सकते हैं कि क्षेत्रफल पर, क्षेत्रफल का फॉर्मूला क्या होता है और परिमाप की फॉर्मूला क्या होती है। अगर एक खिड़की है तो उसकी लंबाई चौड़ाई बताइए और एक आपका जो दरवाजा है उसकी लंबाई चौड़ाई बताइए, उसका फॉर्मूला बताइए, उससे आप विकसित कर सकते हैं। आप डेली लाइफ में बच्चे चीजों को देखते हैं, उसके बाद नापेंगे, उसका परिमाप निकालेंगे, एरिया निकालेंगे। इस तरह हम एक्टिविटी करके जो है बच्चों को परिमाप और जो है क्षेत्रफल की जो समझ है वो विकसित कर सकते हैं। क्लियर है मेरे भाई? जी हाँ, ये बातें समझ गए। चलिए, ये दोनों प्रश्न इंपॉर्टेंट है, आगे बढ़िए। तो अगला प्रश्न यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, तीन नंबर प्रश्न है और ये तीन नंबर प्रश्न आपका बोला गया है कि ज्यामिति के विभिन्न अवयव बिंदु, रेखा एवं किरण के क्या समझते हैं और बच्चों की इसकी समझ कैसे विकसित करेंगे। यानी सॉरी, यानी यहाँ पर आपको बताना है कि जो आपका ज्यामिति क्या होता है, ज्योमेट्री क्या होता है, समझ गए ना, जिसके अंतर्गत आपको बताना है कि विभिन्न जो है बिंदु क्या होता है, फिर आपका रेखा क्या होता है, किरण क्या होता है, साथ ही साथ जो इसके समझ विकसित कैसे करेंगे और इसके कैसे विकसित करेंगे बच्चों में, इससे बताइए। ज्यामिति कहने का मतलब है क्या होता है, ज्योमेट्री। तो यहाँ पर आप बताइए एंगल, कोण, यही होता है ना। बिंदु क्या होता है, बिंदु ये होता है आपका, फिर आपका रेखा ये होता है, लाइन जिसको हम बोलते हैं, किरण ये होता है, एक बिंदु से स्टार्ट हुआ ऐसे, रेखाखंड, ये सभी चीजों के बारे में आपको बताना है जो कि गणित का कंसेप्ट है, समझ गए ना। आगे देखिएगा, कोण किसे कहते हैं, कोण क्या होता है, जब एक साइड से दूसरे एंगल कटता है उसी को कोण होता है ना, यही कोण होता है ना आपका, इसको कोण बोलते हैं। और साथ ही साथ बच्चों में विभिन्न प्रकार के कोणों को समझ किस प्रकार जो विकसित करेंगे, न्यून कोण जो कि 90 से कम होता है, समझ गए ना, साथ ही साथ जो है सम कोण जो कि 90 के बराबर होता है, 90 के बराबर होता है, अधिक कोण जो कि 90 से ऊपर होता है, इसके बारे में बताइए, अनुपूरक कोण और संपूरक कोण, अनुपूरक कोण 180 से कम, संपूरक कोण यानी 360 डिग्री, तो इसके बारे में आपको बताना है। इसको हम लोग जो है acute angle, right angle, obtuse angle, ये सब बोलते हैं, सप्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, ये सभी चीजें हम बताते हैं इंग्लिश में। तो इसके बारे में आपको डिफाइन कर देना है, फिगर बना दीजिएगा, फिगर नहीं बना सकते हैं, ये आपका क्या हो जाएगा, ये आपका देखिए हम सभी लोग जानते हैं कि ये हमारा जो है राइट एंगल है, नब्बे डिग्री होता है, तो हम ये हमारा नब्बे डिग्री है, तो हम एक इस तरह का, सॉरी, हम यहाँ पर एक लाइन लेंगे और ऐसे कर देंगे, इसको हम 45 डिग्री लिख देंगे, तो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हमारा न्यून कोण हो जाएगा, नब्बे से कम है, और यहाँ पर हम ऐसे डॉट डॉट लाइन दे देंगे। फिर हमारा जो अधिक कोण है यानी नब्बे डिग्री, तो इसको हम नब्बे डिग्री दे देंगे, नब्बे डिग्री से ऊपर है तो हम यहाँ क्या करेंगे कि एक लाइन ऐसे पारेंगे, डॉट डॉट लाइन देंगे और इधर से खींच देंगे, ये हमारा नब्बे से ऊपर हो गया। तो इस तरह हम करके जो है नाम देकर उसके बारे में बता सकते हैं। जो लिख देंगे कि वह कोण जो नब्बे डिग्री से कम होता है उसे हम जो है न्यून कोण कहते हैं। इसके अंतर्गत जो है साठ, पैंसठ, पैंतालीस, पैंतीस, ये सब आते हैं, लिख दीजिए, समझ गए। अब यहाँ पर देखिएगा पांचवें नंबर प्रश्न और छठे नंबर प्रश्न, ये प्रश्न देखिएगा, देखिएगा द्विविमीय एवं त्रिविमीय आकृति से आप क्या समझते हैं, इनमें विस्तार से समझाइए और बच्चों में द्विविमीय आकृति और त्रिविमीय आकृति की समझ जो है किस प्रकार विकसित करेंगे। ये प्रश्न बहुत ईजी है, इसको हम लोग इंग्लिश में लिखते हैं क्या, टू डी फिगर, इसको हम लोग जो है टू डी फिगर लिखते हैं और आपके जो है थ्री डी फिगर लिखते हैं, यानी थ्री डी डायग्राम लिखिए, डायग्राम में फिगर, यानी आप बच्चों को जो है टू डी फिगर के बारे में और थ्री फिगर के बारे में कैसे बताइएगा? तो हम सभी लोग जानते हैं कि टू फिगर किसे कहते हैं, यानी द्विआयामी आकृति किसे कहते हैं, जिसमें केवल लंबाई और मतलब क्या हो, लंबाई चौड़ाई हो, जिसमें क्या हो, देखिए टू फिगर उसे कहते हैं जिसमें केवल लेंथ और ब्रेथ हो, और थ्री फिगर किसको बोलते हैं, जिसमें आपका जो है length into breadth into height हो। समझ गए? जैसे हम यहाँ पर एक लिख देंगे, ये वाला ऐसे फिगर लेंगे तो इसमें आप लेंथ ब्रेथ हाइट देख सकते हैं, थ्री फिगर आपको दिखेगा, समझ गए ना। टू फिगर में आपको ये दिखेगा केवल लेंथ इंटू ब्रेथ है, समझ गए ना। इस तरह हम करके बता सकते हैं बच्चों को, समझ गए ना। क्लियर है बाबू? यहाँ पर किन्हीं को दिक्कत तो नहीं है ना? बताइएगा ना कि टू फिगर किसे कहते हैं, थ्री फिगर किसे कहते हैं डायग्राम। तो टू डायग्राम उसे कहते हैं जिसमें केवल लेंथ और लंबाई और चौड़ाई हो, और थ्री डायग्राम उसे कहते हैं जिसमें लंबाई चौड़ाई और गुणाई दोनों हो, तीनों हो, लंबाई चौड़ाई और ऊंचाई। क्लियर है ना? और इसके बारे में एग्जाम्पल लिख दीजिए। बच्चों में कैसे बताइएगा, तो बच्चों में हम क्लासरूम का भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, उनके घर में पाए जाने वाले बहुत सारे वस्तु वस्तु होंगे जिसका एग्जाम्पल ले सकते हैं, जिससे हम बच्चों को जो है टू और थ्री फिगर के बारे में जानकारी बता सकते हैं, जिसमें लंबाई चौड़ाई और गुनाई, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई हो वो हमारा थ्री हो जाएगा, और जिसमें केवल लंबाई और चौड़ाई होगा वो हमारा टू हो जाएगा। समझ गए? जी हाँ। और अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा, सममित आकृतियों की समझ जो है विकसित करने के लिए बच्चों को कैसे समझाइएगा? तो ये जान लीजिएगा सममित आकृति क्या होता है। इसको हम लोग जो है बोलते हैं क्या मालूम है, सममित आकृति उसे कहते हैं जिसको काटने से क्या होता है, बराबर बराबर भागों में बढ़ जाता है, समझ गए, उसको सममित आकृति कहते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, सममित आकृति की बात कर ले तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं एच। देखिएगा अगर हम यहाँ पर एच को जो है बीचों बीच काटेंगे ना तो ये हमारा सममित आकृति हो जाएगा। आप क्लास वन टू फाइव के बच्चों का किताब देखिएगा उसमें दिया रहता है, एक आप देख लीजिएगा तो आम का पत्ता भी है, ऐसे पत्ता भी दिया रहेगा। अगर यहाँ पर जो है, नहीं वन मिनट, अगर हम यहाँ पर बात कर ले तो ये पत्ता दिया गया है ना, ये देखिए ये पत्ता हमारा हो गया और ये लाइन दिया रहेगा बीच में, तो हम इसको जो है बराबर भागों में बांट सकते हैं सममित आकृति के माध्यम से, समझ गए ना। अगर हम यहाँ पर लिखते हैं क्या, अगर हम यहाँ पर लिखते हैं मान लीजिए कि अगर हम जो है यहाँ पर डी लिखते हैं, हमारे यहाँ पर जो है डी लिखते हैं, तो हम डी को भी बराबर भागों में काट सकते हैं। अगर हम यहाँ पर ओ लिखते हैं, ये हमारा ओ है, तो इसको भी हम बराबर भागों में काट सकते हैं। ये हमारा सममित आकृति होता है। वैसी आकृति जिसको हम काटने के बाद वह बराबर दिशा में हो जाती है, उसी को हम सममित आकृति कहते हैं, समझ गए। और बच्चों में हम कैसे विकसित करेंगे, तो हम बच्चों में जो है तरह तरह के एक्टिविटी, तरह तरह के रोल प्ले के माध्यम से हम कर सकते हैं। एक रोटी का टुकड़ा लेकर बीचों बीच भाग से काट देंगे, वो हमारे सममित आकृति का एग्जाम्पल हो जाएगा। एक कॉपी को जो है बीचों बीच पन्ना का फाड़ देंगे, बराबर स्थिति में जब वो एक दूसरे का आमने सामने पलटने पर बराबर हो जाए, वही हमारा सममित आकृति कहलाता है। क्लियर है मेरे भाई बाबू प्रिय, क्लियर है? जी हाँ। चलिए आगे बढ़ते हैं और समझते हैं। ये बातें समझ गए ना। और ये आपका यूनिट थर्ड कंप्लीट हुआ। यहाँ पर केवल छह प्रश्न इंपॉर्टेंट है जो ये सबसे ज्यादा इसी से पूछा जाएगा। अब यहाँ पर हम बात कर ले यूनिट चार का, तो इसे हमने केवल दो ही प्रश्न लिया है ताकि आपके नहीं, दो नहीं है, चार प्रश्न इससे भी। आइए हम देख लेते हैं यूनिट फोर। मैंने देखिए इससे बाहर आपको एग्जाम में नहीं पूछेगा, इतना ही पढ़ लीजिए ना, कल के एग्जाम में आपको इससे बाहर नहीं पूछेगा, एकदम दावे के साथ कहते हैं। आप लिख लीजिए, कल के एग्जाम में इससे बाहर नहीं पूछेगा प्रश्न। यहाँ ध्यान दीजिएगा, यूनिट फोर की बात कर ले, हमने प्रत्येक क्वेश्चन और प्रत्येक यूनिट को छाटा है। मैं चाहता तो कोई भी क्वेश्चन बता देता, लेकिन वही बउआ बहुत मेहनत करना पड़ता है, पूरा एनालिसिस करके प्रीवियस प्रीवियस ईयर एनालिसिस करते हुए आपको बताया गया जो पूछ सकता। आज देखें क्वेश्चन, आज सारे क्वेश्चन लड़े थे जो मैंने कल बताया था, आज पूरे के पूरे क्वेश्चन लड़े हैं, नब्बे परसेंट लड़े हैं।
यहाँ ध्यान दीजिएगा, <clears throat> यहाँ ध्यान दीजिएगा, पहला प्रश्न है परिमेय और अपरिमेय संख्या का उदाहरण सहित जो है एग्जांपल दीजिए। अब बताइए क्या ये आपको नहीं पता है? रेशनल और इरेशनल नंबर के बारे में जानते हैं ना। परिमेय संख्या किसे कहते हैं? जो पी बाई क्यू के फॉर्म में हो, और जो पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं होता है उसे अपरिमेय कहते हैं। पी बाई क्यू के फॉर्म में हो और नीचे क्या हो, पी बाई क्यू के फॉर्म में हो और is called not zero हो, is called not zero नीचे हो। साथ ही साथ अपरिमेय संख्या होता है जो कि पी बाई क्यू के फॉर्म में नहीं हो, जैसे आपका रूट थ्री हो गया। यहाँ पर हम एग्जाम्पल लेके दो रूट बाई तीन, अपरिमेय संख्या में निगेटिव पॉजिटिव दोनों होते हैं, समझ गए। उसके बारे में एग्जाम्पल दीजिए, बच्चों को समझाइए। अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा, भिन्नात्तर संख्याएं किसे कहते हैं और बच्चों में जो है भिन्नात्तर संख्याओं की समझ जो है किस प्रकार विकसित करेंगे। अब भिन्न संख्या के बारे में बताना है। भिन्न जो होता है आपका अलग करने की क्षमता होती है। जैसे आप बच्चों की कॉपी में देखिएगा तो इस तरह दिया रहता है, चार दिया हुआ है यहाँ पर स्क्वायर और दो को रंग दिया गया है, दो को जो है यहाँ पर रंग दिया गया है और बोला था इसको भिन्न में लिखिए, तो इसको हम लिखते हैं दो बटा चार, यानी कि ये भिन्न क्या है, दो बटा चार है, दो रंगा हुआ यानी टोटल जो भिन्न है आपका चार है, ये टोटल भिन्न है, लेकिन रंगा हुआ भिन्न क्या है आपका दो है, तो ये लिखते हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल आप देखते होंगे, देखते हैं कि नहीं देखते हैं, ऐसा देखते हैं ना, इसी को भिन्न के, तो हम भिन्न की जो संख्या है ना वो बच्चों के हम परिवेश, पर्यावरण और उसके घर में पाए जाने वाले वस्तुओं से भी कर सकते हैं। साथ ही साथ जो है विभिन्न तरह के चित्र और विभिन्न तरह के चार्ट। प्रश्न यहाँ पर आपका है कि भिन्न के जोड़ घटाव एवं भाग की अवधारणा को कैसे विकसित करिए, भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। और मैं बता दूं कि अभी जो है थोड़े से कनेक्ट जो कनेक्टिविटी जो है कट गई थी, जिसकी वजह से जो है मुझे आपको ये वीडियो केवल ऐसे बनाना पड़ रहा है क्योंकि मैंने वो वीडियो बना दिया था लेकिन किसी कारणवश डिलीट हो गया। तो मैं आपको बता दूं ये तीसरा नंबर प्रश्न है यूनिट फोर का, और यहाँ पर देख सकते हैं कि दो बटा चार और प्लस पांच बटा चार ये भिन्न का जोड़ घटाव गुना भाग, आपको इसके बारे में बच्चों को परिवेश और वातावरण से बनाता बताना है। साथ ही साथ ये प्रश्न संख्या चार है, इबारती सवाल किसे कहते हैं या इसके प्रकार का कैसे उपयोग करते हैं। तो देखिए इबारती सवाल जो होता है ना ये आपके परिवेश और वातावरण से जुड़ा होता है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि इबारती सवाल वे सवाल होते हैं जिसका जो प्रश्न होते हैं ना वो एक से अधिक पूछे जाते हैं, उसी को हम लोग इबारती सवाल बोलते हैं। इससे रिलेटेड आप जो है एग्जाम्पल और जो है आंसर लिख लीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद और आपसे निवेदन है प्लीज वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आप सभी लोगों को बेस्ट ऑफ लक कल के एग्जाम के लिए, और इससे बाहर आपको एग्जाम में प्रश्न नहीं पूछेगा। बहुत बहुत धन्यवाद। ओके, धन्यवाद।